हेलो दोस्तों, jssc Pariksha में एक बार फिर से आपका स्वागत है। जैसा कि हम लोग तेरह मैराथन वीडियो जो कि jssc cgl और झारखंड दरोगा के सिलेबस के अनुरूप प्रश्नों के बारे में पढ़ने वाले हैं, ठीक है। उसी कड़ी में आज ये छठे नंबर का मैराथन वीडियो होगा। इस वीडियो में हम लोग भौतिक भूगोल से संबंधित मोस्ट इम्पोर्टेंट प्रश्नों को देखने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए प्रश्न नंबर एक के साथ फटाफट से आरंभ करते हैं। देखिए, प्रश्न नंबर एक है कि किसी स्थान पर उच्च ज्वार भाटाओं में कितना अंतराल होता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर एक है बारह घंटा, दूसरा ऑप्शन है बारह घंटे छब्बीस मिनट, तीसरा है पंद्रह घंटे तीस मिनट और चौथा है चौबीस घंटा, ठीक है। तो देखिए, जहाँ पास उच्च ज्वार भाटा आता है, ठीक है, तो उनमें जो गैप होता है उन ज्वार भाटाओं में वो होता है बारह घंटा छब्बीस मिनट, ठीक है, बारह घंटा छब्बीस मिनट का अंतराल होता है। प्रश्न नंबर दो है आगे कि क्षुद्र ग्रह, ठीक है, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, एस्ट्रॉयड बोलते हैं, क्षुद्र ग्रह सूर्य के चारों ओर किनके बीच चक्कर लगाते हैं, ठीक है, बताना है कि किनके बीच चक्कर लगाते हैं। ऑप्शन नंबर एक है पृथ्वी और मंगल, दूसरा ऑप्शन है मंगल और बृहस्पति, तीसरा है बृहस्पति और शनि और चौथा ऑप्शन है शनि और वरुण, ठीक है। तो जो क्षुद्र ग्रह होते हैं, ठीक है, वो मंगल और बृहस्पति के बीच चक्कर लगाते हैं। किसके किसके बीच? मंगल और बृहस्पति के बीच चक्कर लगाते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे है प्रश्न नंबर तीन, आकार के संदर्भ में वरुण हमारे सौरमंडल में कौन से स्थान पर आता है, ठीक है। वरुण के बारे में पूछा गया है कि वरुण जो है आकार के संदर्भ में वो कौन से स्थान पर आता है। ऑप्शन नंबर एक है पहले, दूसरा है दूसरे, फिर तीसरे, फिर है ऑप्शन नंबर फोर चौथे, ठीक है। तो जो वरुण होता है दोस्तों वो चौथे नंबर पर आता है, ठीक है। कौन से नंबर पर? चौथे नंबर पर आता है। चलिए आगे देखते हैं। आगे है प्रश्न नंबर फोर कि निम्नलिखित में से किस ग्रह का कोई चांद नहीं है, ठीक है, किस ग्रह का कोई चांद नहीं है? मंगल का, नेपच्यून का, बुध का या प्लूटो का, ठीक है। तो देखिए, बुध का कोई चांद नहीं है। किस ग्रह का कोई चांद नहीं है? तो बुध का कोई चांद नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं प्रश्न नंबर पाँच की ओर। हमारे सौरमंडल का सबसे चमकीला ग्रह है। ठीक है, ऑप्शन नंबर एक है शुक्र, दूसरा है बुध, तीसरा है मंगल और चौथा है बृहस्पति। बताना है कि हमारे सौरमंडल का सबसे चमकीला ग्रह तो कौन सा है? शुक्र है। कौन सा है? शुक्र है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे है सिक्स नंबर का सवाल कि आकाश गंगा मंदाकिनी सबसे पहले देखी थी। ठीक है, जो मंदाकिनी के सबसे पहले देखे थे उनका नाम बताना है कि उनका नाम क्या है। ऑप्शन नंबर एक है गैलीलियो, दूसरा है मार्टिन स्मिट, तीसरा है मार्कोनी और चौथा है न्यूटन। तो कौन देखे थे? गैलीलियो देखे थे। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे है प्रश्न नंबर सेवन कि सूर्य के वर्णमंडल में गैसों के तूफान दिखाई देते हैं। ठीक है, ऑप्शन नंबर एक है चक्रवात के दौरान, दूसरा है प्रतिचक्रवात के दौरान, तीसरा है चंद्र ग्रहण के दौरान और चौथा है सूर्य ग्रहण के दौरान। ठीक है, तो गैसों का तूफान जो दिखाई देता है वो सूर्य ग्रहण के दौरान दिखाई देता है। कब दिखाई देता है? तो सूर्य ग्रहण के दौरान दिखाई देता है। आगे है कि सौर मंडल के चार सबसे विशाल ग्रह और वही क्रम में दिया हुआ है और आपको बताना है कि कौन सा जो क्रम है वो सही दिया हुआ है। ऑप्शन नंबर एक है बृहस्पति, बुध, शनि और यूरेनस। दूसरा ऑप्शन है बुध, बृहस्पति, शनि और नेपच्यून। तीसरा है बृहस्पति, शनि, यूरेनस और नेपच्यून। और चौथा है बृहस्पति, बुध, शनि और नेपच्यून। ठीक है, तो कौन सा क्रम सही है आपको ये बताना है। ठीक है, बृहस्पति, शनि, यूरेनस और नेपच्यून। ठीक है, ये जो क्रम है ये बिल्कुल सही है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे है कि निम्नलिखित में से सबसे ठंडा कौन सा है? मंगल, पृथ्वी, प्लूटो, बुध। सबसे ठंडा बताना है। ठीक है, तो सबसे ठंडा है प्लूटो। क्या है? प्लूटो है। पल्सर होते हैं पृथ्वी की ओर जा रहे तारे या पृथ्वी से दूर जा रहे तारे या तेजी से घूमने वाले तारे या उच्च तापमान वाले तारे। तो पल्सर क्या होते हैं? तेजी से घूमने वाले तारे होते हैं। पल्सर क्या होते हैं? तेजी से घूमने वाले तारे होते हैं। प्रश्न नंबर इलेवन, सूर्य के बाद पृथ्वी से सबसे नजदीकी तारा कौन सा है?
वेगा, सीरियस की प्रेक्सिमा सेंटारी की अल्फा सेंटारी। ठीक है, सूर्य के बाद पृथ्वी का सबसे निकट वाला तारा, इसको बताना है। ठीक है, तो है प्रेक्सिमा सेंटारी। क्या है? प्रेक्सिमा सेंटारी। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे है कि किस ग्रह को सांध्य तारा के नाम से जाना जाता है? ठीक है, तो शुक्र को जानते हैं। उस आकाशगंगा का नाम क्या है जिसमें पृथ्वी एक ग्रह है? ठीक है, एंड्रोमीडा, अरसा मेजर या अरसा माइनर या दुग्ध मेखला। ठीक है, जहाँ पास पृथ्वी है तो उसका नाम है दुग्ध मेखला। क्या नाम है उस आकाशगंगा का? दुग्ध मेखला। आगे है कि पृथ्वी के निकटतम कौन सा ग्रह कक्षा में रहता है? मंगल में, बृहस्पति, शुक्र की बुध। ठीक है, तो कौन सा रहता है? बुध रहता है। निम्नलिखित में से वह कौन सा ग्रह है जो रात के आकाश में लाल दिखाई देता है? रात के आकाश में लाल दिखाई देता है। बृहस्पति, शनि, मंगल, बुध। तो कौन सा है? मंगल है। कौन सा है? मंगल है। चलिए आगे है कि बृहस्पति का द्रव्यमान है लगभग, ठीक है, सूर्य के द्रव्यमान का दसवां भाग या सूर्य के द्रव्यमान का हजारवां भाग या सूर्य के द्रव्यमान का सौवां भाग या सूर्य के द्रव्यमान का आधा। तो प्रिय जो बृहस्पति का द्रव्यमान है वो सूर्य के द्रव्यमान का हजारवां भाग है। सूर्य के द्रव्यमान का हजारवां भाग है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे है इसके बाद कि सुपरनोवा क्या है? सुपरनोवा क्या है? पुक्सल तारा है, ग्राहिका है, विस्फोटी तारा है कि ब्लैक होल है? तो क्या है? विस्फोटी तारा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किसे ब्लू प्लेनेट कहा जाता है? ठीक है, ब्लू प्लेनेट किसे कहा जाता है? तो पृथ्वी को ब्लू प्लेनेट कहते हैं। सूर्य का निकटतम ग्रह कौन सा है? बुध है, बृहस्पति है, शुक्र है कि मंगल है? तो कौन सा है? बुध है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे है कि निम्न में से कौन से ग्रहों के चारों ओर घूमने वाले उपग्रह नहीं हैं? मंगल और शुक्र, बुध और शुक्र, मंगल और बुध कि वरुण और प्लूटो। ठीक है, तो किसका उपग्रह नहीं है? बुध का और शुक्र का नहीं है।
चलिए आगे है, आगे है कि निम्न में से कौन से ग्रहों के चारों ओर घूमने वाले उपग्रह नहीं है। ठीक है, वन सेकेंड रिपीट हो गया, बुध और शुक्र। आगे है कि वह ग्रह कौन सा है जिसका पृष्ठीय ताप सर्वोच्च है, यानी कि पृष्ठीय ताप जो है वो सबसे ज़्यादा है, तो चमकीला जो होगा उसका ज़्यादा होगा, तो बुध का, सॉरी शुक्र का। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे है इसके बाद कि सूर्य ग्रहण उस समय होता है जब, ठीक है, बताना है कि सूर्य ग्रहण कब होता है। तो सूर्य और पृथ्वी के बीच में कहा जाएगा चंद्रमा, तब सूर्य ग्रहण होगा। तो कौन सा ऑप्शन दिया हुआ है? ऑप्शन नंबर टू दिया हुआ है कि सूर्य और पृथ्वी के बीच में क्या आ जाएगी, चंद्रमा आता है, तब सूर्य ग्रहण होता है। आगे देखिए, आगे है कि ग्रहण के दौरान पड़ने वाली छाया का आ, सबसे काला भाग है। ठीक है, सबसे काला भाग है तो उसको बोलते हैं प्रच्छाया। क्या बोलते हैं? प्रच्छाया बोलते हैं। आगे है कि सूर्य या चंद्र ग्रहण में पृथ्वी की छाया कितने भाग में विभाजित हो जाता है? पाँच में, दो में, चार में या तीन में? तो तीन भाग में विभाजित हो जाता है। ठीक है, कितने भाग में विभाजित हो जाता है? तीन भाग में, तीन भाग में विभाजित हो जाता है। आगे है इसके बाद कि किस दिन पृथ्वी सूर्य के सबसे निकट होती है। ठीक है, किस दिन पृथ्वी जो है वो सूर्य के सबसे निकट होती है? तो तीन जनवरी को सबसे निकट होती है। किस दिन पृथ्वी सूर्य के सबसे निकट होती है? तो तीन जनवरी को। आगे है कि 1948 में विकसित बिग बैंग सिद्धांत के लिए निम्न में से कौन सा एक वैकल्पिक सिद्धांत है जो ये बताता है कि ब्रह्मांड परिवर्तित नहीं होता, भले ही इसमें समय आ, के साथ विस्तार होता है। ठीक है, तो किसने बताया था, यहाँ पर प्रश्न आया है। ठीक है, तो इस सिद्धांत को बताए थे steady state universe, steady state universe. आगे है कि इक्विनॉक्स होता है जब, ठीक है, इक्विनॉक्स होता है जब दिन और रात बराबर होते हैं, एक वर्ष के दौरान सबसे छोटा दिन होता है, या एक वर्ष के दौरान सबसे बड़ा दिन होता है, या एक वर्ष के दौरान जब सबसे अधिक वर्षा होता है। इक्विनॉक्स होता है जब दिन और रात बराबर होता है। कब? जब दिन और रात बराबर होता है। आगे है प्रश्न नंबर ट्वेंटी नाइन, तारामंडल सप्तऋषि को पश्चिम निवासी किस नाम से जानते हैं? ठीक है, तो सप्तऋषि को पश्चिम निवासी बिग डिपर के नाम से जानते हैं। क्या? बिग डिपर के नाम से जानते हैं।
सूर्य की सबसे ऊपरी परत को क्या कहते हैं? ठीक है, तो सूर्य के सबसे ऊपरी परत को कोरोना बोलते हैं। क्या बोलते हैं? कोरोना बोलते हैं। आगे है कि सूर्य ग्रहण कब होता है? ठीक है, ये प्रश्न हम लोग अभी तुरंत पढ़े थे, सूर्य ग्रहण कब होता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद इसके बाद है कि यदि कोई सितारा सूर्य से बड़ा है, ठीक है, यदि कोई सितारा सूर्य से बड़ा है किंतु उससे दुगना बड़ा नहीं है तो वह एक आ, एक किस चीज़ में परिवर्तित हो जाता है? तो पल्सर में परिवर्तित हो जाता है। चलिए आगे है इसके बाद कि उर्सा मेजर अथवा बिग बियर एक प्रकार का है। ठीक है, तो उर्सा मेजर एक प्रकार का क्या है आपको बताना है, तो ये है नक्षत्र मंडल। क्या है? नक्षत्र मंडल है। पृथ्वी से बढ़ती दूरी के अनुसार यहाँ का निम्नलिखित में से कौन सा क्रम जो है वो सही दिया गया है? ठीक है, मंगल, शुक्र, बृहस्पति और बुध बृहस्पति, शुक्र, मंगल, बुध, बृहस्पति या शुक्र, बुध, मंगल, बृहस्पति या मंगल, शुक्र, बृहस्पति या बुध। सवाल पूछा गया है कि पृथ्वी से बढ़ती दूरी के अनुसार बताना है। ठीक है, तो पृथ्वी से बढ़ती दूरी के अनुसार जो है वह है सबसे पास में क्या है? शुक्र है, और उसके इधर साइड में क्या है? वो है दाहिने साइड में मंगल है, यानी कि शुक्र, मंगल, बुध, बृहस्पति। ठीक है, ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू वाला। आगे बढ़ते हैं इसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव में कि क्षुद्र ग्रह की कक्षा निम्नलिखित आ, किन ग्रहों के बीच रहती है। ठीक है, ये प्रश्न भी हम लोग आगे पढ़ लिए हैं। ठीक है, मंगल और बृहस्पति इसका आंसर है। आगे है कि अंतर्राष्ट्रीय डेट लाइन के बारे में निम्नलिखित में से कौन सी बात सही है? यह देशांतर रेखा 180 डिग्री के अनुरूप होती है, यह एक सीधी रेखा है, यह एक बड़ा वृत्त चाप होती है, यह भूमि परिमाण के परे एक टेढ़ी मेढ़ी रेखा है। ठीक है, तो यह जो है यह भूमि परिमाण के परे एक टेढ़ी मेढ़ी रेखा है। ऑप्शन नंबर फोर सही हो जाएगा। आगे है कि किसी नक्शे पर एक निश्चित समय पर समान ताप वाले बिंदुओं को जोड़ने वाली रेखा कहलाती है। समान ताप वाले बिंदुओं को जोड़ने वाली रेखा कहलाती है, क्या कहलाती है? आइसोथर्म। थर्म मतलब टेम्परेचर, आइसोथर्म, आइसो मतलब समान, आइसोथर्म हो जाएगा।
उस व्यक्ति को क्या कहते हैं जो वैज्ञानिक आधार पर मानचित्रों को बनाने का कार्य करता है? उस व्यक्ति को क्या कहते हैं? तो मानचित्रकार, कार्टोग्राफर। क्या बोलते हैं? कार्टोग्राफर, मानचित्रकार। पृथ्वी अपने अक्ष पर कितनी आंती पर घूमती है? मतलब कितनी डिग्री पर वह जो है वो झुकी हुई है। ठीक है, तो साढ़े तेईस डिग्री, साढ़े तेईस डिग्री। आगे है कि रे, रेखांश की प्रत्येक डिग्री के लिए किसी जगह के स्थानीय समय में ग्रीनविच समय से कितना अंतर होता है? तो चार मिनट होता है, क्योंकि ये रेखा और ये रेखा के बीच का अंतराल चार मिनट का होता है। ठीक है, तो चार मिनट होता है। नक्शे पर क्षेत्रफल मापने के लिए प्रयुक्त यंत्र को क्या कहते हैं? बताना है कि प्रयुक्त यंत्र को क्या कहा जाता है, तो प्लेनीमीटर कहा जाता है। क्या कहा जाता है? उसको प्लेनीमीटर कहा जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न नंबर 42 कि निम्नलिखित में से कौन से बराबर वर्षा वाले स्थानों को जोड़ने वाली रेखा को दर्शाती है? ठीक है, आइसोहिप्स या आइसोहेलेनाइज या आइसोबार या आइसोहाइड्रेट्स। ठीक है, तो इसको बोलते हैं आइसोहाइड्रेट्स। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे है 43, विषुवत रेखा पर गुरुत्व के कारण त्वरण, ठीक है, होता है। क्यों होता है? विषुवत रेखा पर गुरुत्व के कारण त्वरण होता है क्योंकि ध्रुवों पर त्वरण की अपेक्षा कम है। ठीक है, ध्रुवों पर त्वरण की अपेक्षा क्या है? कम है। आगे है इसके बाद कि जब सूर्य से पृथ्वी की दूरी अधिकतम होती है तो इसे कहा जाता है। जब सूर्य से पृथ्वी की दूरी अधिकतम होती है तब इसे कहा जाता है, क्या कहा जाता है? सूर्योच्च। क्या कहा जाता है? सूर्योच्च कहा जाता है। भारत के धुर पूर्व और पश्चिमी छोरों में समय का अंतराल कितना है? ठीक है, तो समय का अंतराल कितना है? धुर पूर्व और पश्चिमी छोरों में समय का अंतराल है दो घंटा का। कितना का है? दो घंटा का अंतराल है। पृथ्वी की सबसे अंदर की सतह किस नाम से जानी जाती है? पृथ्वी की सबसे अंदर की सतह को गुरुमंडल बोला जाता है। क्या बोला जाता है? गुरुमंडल बोला जाता है। आगे है कि कंटूर रेखाओं का वैकल्पिक नाम क्या है? कंटूर रेखाओं का वैकल्पिक नाम क्या है? समुच्च रेखा। क्या नाम है? समुच्च रेखा।
आगे है कि समय के संदर्भ में जीएमटी का अर्थ बताना है। जीएमटी जो मानक समय रेखा के साथ लगा रहता है उसको क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं ग्रीनविच मीन टाइम। कौन ऑप्शन में दिया है? टू में, ग्रीनविच मीन टाइम उसको बोलते हैं। पृथ्वी के सबसे नज़दीक कौन सा तारा है? ठीक है, तो तारा का नाम बताना है, तो उसका नाम है अल्फा सेंट्यूरी। क्या नाम है? अल्फा सेंट्यूरी। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद आगे है इसके बाद कि अंतर्राष्ट्रीय तारीख रेखा कौन सी है? ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय तारीख रेखा कौन सी है? 180 डिग्री का देशांतर। क्या है? 180 डिग्री का देशांतर, अंतर्राष्ट्रीय तारीख रेखा। एक ही समय में कंपन करने वाले स्थानों को जोड़ने वाली रेखाओं की श्रृंखला कहलाती है। ठीक है, उसे जोड़ने वाली रेखाओं की श्रृंखला क्या कहलाती है बताना है, तो उसको बोलते हैं सभूकंप रेखा। क्या बोलते हैं? सह भूकंप रेखा। जीवाश्म विज्ञान में किसका अध्ययन होता है? जीवाश्म विज्ञान में फॉसिल्स का अध्ययन होता है। किसका? फॉसिल्स का अध्ययन करते हैं। समोच्च रेखाएं कैसी स्थानों को मिलाते हुए खींची जाती है? ठीक है, तो कैसे स्थानों को मिलाते हुए खींची जाती है इसे बताना है, तो माध्य समुद्र तल से सम ऊंचाई वाले। ठीक है, माध्य समुद्र तल से सम ऊंचाई वाले। आगे है इसके बाद 54 नंबर का कि प्राकृतिक एवं मानव निर्मित दोनों रूपों को दर्शाने वाले बड़े पैमाने पर मानचित्र को क्या कहते हैं? ठीक है, बड़े पैमाने पर दर्शाने वाले मानचित्र को क्या कहते हैं? स्थलाकृति मानचित्र बोलते हैं। क्या? स्थलाकृति मानचित्र उसको बोलते हैं। समुच्च रेखा समान खाली स्थान के स्थलों को जोड़ने वाली काल्पनिक रेखा होता है। ठीक है, तो किसको जोड़ने वाले काल्पनिक रेखा होता है? वो होता है उच्चता को, दो उच्च स्तर वाले सामान को जोड़ने वाली रेखा। निम्नलिखित में से कौन सा नवीनतम भूवैज्ञानिक युग है? नवीनतम भूवैज्ञानिक युग है पर्मियन, ट्राइएसिक कि क्रिस्टेसस कि जुरासिक? तो क्रिस्टेसस। कौन सा? क्रिस्टेसस। आगे बढ़ते हैं इसके बाद 57 नंबर का प्रश्न में कि अधिकांश भूपर्पटी किस शैल से बनी है? अधिकांश भूपर्पटी किस शैल से बनी है? तो आग्नेय शैल से। किस शैल से? आग्नेय शैल से बनी हुई है।
अपने अक्ष पर पृथ्वी एक चक्कर कितने समय में पूरा करता है? ठीक है, तो ये पूरा करता है तेईस घंटा छप्पन मिनट चार पॉइंट एट या नौ सेकेंड। तेईस घंटा छप्पन मिनट चार पॉइंट एट या नाइन सेकेंड बोल सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। पृथ्वी घंटे की अवधारणा कब और कहाँ शुरू हुई? ठीक है, तो कब और कहाँ शुरू हुआ है ये प्रश्न पूछा गया है। ये शुरू हुआ था सिडनी में 2007 में, सिडनी का है ऑस्ट्रेलिया में। तो ऑप्शन नंबर फोर सही हो जाएगा कि मार्च 2007 में सिडनी ऑस्ट्रेलिया में। मीठे पानी का सबसे बड़ा जलाशय कहाँ है? ठीक है, मीठे पानी का सबसे बड़ा जलाशय क्या कहलाता है? ग्लेशियर। क्या कहलाता है? ग्लेशियर पिघल करके मीठे पानी बनाता है। आगे दिया है कि पृथ्वी का सबसे पतली परत होता है। ठीक है, तो पृथ्वी का सबसे पतली परत को बोलते हैं क्रस्ट। पृथ्वी का सबसे पतली परत को क्या बोलते हैं? क्रस्ट बोलते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे है इसके बाद कि पृथ्वी की सतह पर एक स्थान पर प्राप्त आपतन की राशि निर्भर करता है। प्राप्त आपतन की राशि निर्भर करता है उसके अक्षांश पर। किस पर? उसके अक्षांश पर। आगे है तिरसठ नंबर का कि किसी नक्शे पर ढाल को दिखाने के लिए खींची गई असंबद्ध रेखा क्या कहलाती है? खींची गई असंबद्ध रेखा क्या कहलाती है? हैच्यूर कहलाती है। ढलान को दिखाने वाले रेखा को हैच्यूर बोलते हैं। यदि पृथ्वी के घूर्णन की गति बढ़ जाती है तो शरीर का वजन, तो शरीर का वजन घट जाएगा। पृथ्वी का घूर्णन की गति यदि बढ़ जाएगा तो शरीर का वजन घट जाएगा। आगे बढ़ते हैं। आगे है 65 की ध्रुवीय क्षेत्र की आबादी किन कारणों से विरल है? किन कारणों से विरल है? क्योंकि वहाँ पर ज़्यादा ठंडा रहता है, यानी कि अनुपयुक्त जलवायु की दशा वहाँ पास है। ठीक है, आगे है इसके बाद कि पृथ्वी और औसत तापमान क्या है? ठीक है, तो औसत तापमान है 16 डिग्री सेल्सियस। क्या है? 16 डिग्री सेल्सियस। निम्नलिखित में से कौन सी काल्पनिक रेखा जीरो डिग्री अक्षांश पर स्थित है? जीरो डिग्री अक्षांश पर स्थित है। कौन सा रेखा है? तो भूमध्य रेखा। कौन सा रेखा है? भूमध्य रेखा है।
निम्नलिखित में से किस महाद्वीप से तीनों अक्षांश रेखाएं अर्थात भूमध्य रेखा, कर्क रेखा तथा मकर रेखा होकर गुजरती है? ठीक है, तो अफ्रीका से। कहाँ से? अफ्रीका से होकर गुजरती है। निम्नलिखित में से किन तिथि पर उत्तरी गोलार्ध में शीतकाल अयनांत को देखा जाता है? तो 21 दिसंबर। क्या? 21 दिसंबर, यानी कि केवल एक जो है वो सही हो जाएगा। आगे है इसके बाद कि निम्नलिखित में से कौन सी धातु पृथ्वी की भूपर्पटी में सबसे प्रचुर मात्रा में पाया जाता है? एल्युमिनियम जो है पृथ्वी के भूपर्पटी में सबसे प्रचुर मात्रा में है। धरती पर एक डिग्री देशांतर की दूरी निम्नलिखित में से कितनी किलोमीटर के बराबर होती है? ठीक है, एक डिग्री देशांतर की दूरी जो है वो कितनी किलोमीटर की बराबर होती है? तो 111 किलोमीटर की। कितने? 111 किलोमीटर की। गुटनबर्ग असंबद्धता पृथ्वी के किन दो परतों के बीच है? ठीक है, तो ये है मेंटल और कोर के बीच। कहाँ कहाँ? मेंटल और कोर के बीच है। पृथ्वी की प्राकृतिक आकृति को दर्शाने वाले मानचित्रों को क्या, कौन से मानचित्र कहते हैं? ठीक है, तो कौन से मानचित्र बोलते हैं? ऊंचावच। क्या बोलते हैं? ऊंचावच मानचित्र बोलते हैं। निम्नलिखित में से कौन से युग्म सही नहीं है? कौन सा युग्म सही नहीं है? जीरो डिग्री रेखा रेखांश, इसको प्रधान मध्याह्न रेखा बोलते हैं। जीरो डिग्री अक्षांश भूमध्य रेखा इसको बोलते हैं। साढ़े तेईस डिग्री उत्तर में इसको कर्क रेखा बोलते हैं। यानी कि ये जो है जीरो डिग्री रेखा भूमध्य रेखा ये गलत है। जीरो डिग्री का अक्षांश को बोलते हैं भूमध्य रेखा। ठीक है, आगे है इसके बाद कि निम्नलिखित में से किस परत को बेरीस्फीयर कहा जाता है? पृथ्वी के सबसे आंतरिक परत को बोलते हैं। पृथ्वी के सबसे आंतरिक परत को बोलते हैं। पृथ्वी की सबसे ऊपरी परत पर उपलब्ध दूसरा सबसे प्रचुर मात्रा वाला जो तत्व है वो कौन है? वह है सिलिकॉन। पहला में एल्यूमिनियम, दूसरा में सिलिकॉन। ठीक है, चलिए आगे है, पृथ्वी पर दिन और रात की अवधि कहाँ लगभग एक समान होती है? कहाँ लगभग एक समान होती है? तो भूमध्य रेखा पर एक समान होगा।
पृथ्वी के किस भाग में निकेल और लोहे प्रचुरता में हैं? तो नीफे भाग में निकेल और लोहे, एन आई से निकेल और फिर आयरन, ठीक है, नीफे। पवन वेग को किस यंत्र से मापते हैं? पवन जो वेग होता है उसको पवन वेग मापी से नापते हैं। वायुमंडल में ओजोन छिद्र मुख्यतः की मौजूद होती है, किस प्रकार की मौजूद होती है? तो क्लोरोफ्लोरोकार्बन रहेगा तो ओजोन छिद्र और बढ़ जाएगा। किस क्षेत्र में अधिकांश मौसम संबंधी गतिविधियां होती है? ठीक है, तो किस क्षेत्र में अधिकांश होती है गतिविधियां? ये क्षोभ मंडल में होता है। आगे है कि व्यापारिक पवनें कहाँ चली, कहाँ से चलती है? ठीक है, तो व्यापारिक पवनें जो होती है वो उपोष्ण उच्च दाब से चलती है, उपोष्ण उच्च दाब से चलती है। निम्नलिखित में से किन पवनों को प्रति व्यापारिक पवन कहा जाता है? ठीक है, प्रति व्यापारिक पवन किन पवनों को कहा जाता है, ये प्रश्न है। तो पश्चिमी पवन को, किसको? पश्चिमी पवन को। ओलावृष्टि का कारण होता है, ओलावृष्टि का कारण होता है, ये होता है हिमीकरण। क्या होता है? हिमीकरण। आगे है कि यदि पृथ्वी के वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड न हो तो भूपृष्ठ का तापमान। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे है 85 नंबर का कि यदि पृथ्वी के वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड न हो तो पृष्ठ, जो भूपृष्ठ का तापमान है उसमें क्या परिवर्तन आएगा? ठीक है, तो उसमें यह परिवर्तन आएगा कि वर्तमान से वह कम हो जाएगा। क्या हो जाएगा? वर्तमान से जो टेम्परेचर है वो कम हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे है 86 कि पवन की अपवाहन क्रिया के कारण बने गर्तों को क्या कहते हैं? ठीक है, प्लाया बोलते हैं या यारडंग बोलते हैं कि वार्त गर्त बोलते हैं कि बालू टीबा बोलते हैं? तो वार्त गर्त बोलते हैं। पृथ्वी के सतह के ठीक भूमध्य रेखा के ऊपर लगभग 16 किलोमीटर ऊंचाई तक और ध्रुवों के ऊपर 8 किलोमीटर तक वायुमंडल जोन को क्या कहते हैं? ठीक है, तो इस जोन को बोलते हैं क्षोभ मंडल। क्या बोलते हैं? क्षोभ मंडल बोलते हैं।
चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे है कि पृथ्वी के वायुमंडल का सर्वाधिक घनत्व कहाँ पर होता है? पृथ्वी के वायुमंडल का सर्वाधिक घनत्व कहाँ पर होता है? तो क्षोभ मंडल में होता है। ठीक है, आगे है इसके बाद कि वायुमंडल की उस परत का नाम बताएं जिसमें मौसम की सभी परिघटनाएं होती है। ठीक है, तो सभी कहाँ होती है? क्षोभमंडल में होती है। आगे है इसके बाद कि बादल वायुमंडल में तैरते हैं अपने निम्न ताप के कारण, निम्न वेग के कारण, अल्प दाब के कारण या अल्प घनत्व के कारण। तो उनका घनत्व वायु के घनत्व से कम होता है, इसीलिए अल्प घनत्व के कारण हो जाएगा। एक ही तापमान वाले स्थानों को जोड़ने वाली काल्पनिक रेखा कहलाती है। ठीक है, तो उसको बोलते हैं हम लोग समताप रेखा, आइसोथर्म। क्या बोलते हैं? समताप रेखा, आइसोथर्म। आगे इसके बाद कि विश्वव्यापी तापमान का संभावित परिणाम क्या हो सकता है? ठीक है, तो क्या हो सकता है? समुद्र के स्तर में वृद्धि, फसल के स्वरूप में परिवर्तन, तटरेखा में परिवर्तन और उपयुक्त सभी। तो ग्लोबल वार्मिंग से क्या हो सकता है? सब चीज़ होगा, उपयुक्त सभी सही है। आगे है कि निम्नलिखित में से कौन सी कथन सही है? पहला है, वायु के ताप में बढ़ोतरी से वायु की नमी धारण करने की क्षमता कम हो जाती है। ताप में वृद्धि से वायु दाब कम हो जाता है। निरपेक्ष आर्द्रता को वायु के प्रति घन मीटर में ग्राम से व्यक्त किया जाता है और प्रति 165 मीटर की ऊंचाई के साथ तापमान में एक डिग्री सेल्सियस की कमी हो जाती है। तो बताना है कि कौन सा सही है। ठीक है, तो प्रति 165 मीटर की ऊंचाई या चढ़ाई हम लोग जब चढ़ते हैं तो एक सेंटी एक डिग्री सेल्सियस जो तापमान है वो कम हो जाता है। यानी कि फोर नंबर का जो ऑप्शन है वो सही है। आगे है कि पौना रेखा, ठीक है, आ, क्या निरूपित करता है? पौन रेखा बताना है कि क्या निरूपित करता है। ठीक है, तो पौन रेखा जो है वो पवन प्रक्षोभ को निरूपित करता है। नवंबर 2007 में निम्नलिखित में से किस तूफान ने बांग्लादेश पर हमला किया? ठीक है, उसका नाम था सीडर। क्या उसका नाम था? सीडर नाम था। एल नीनो प्रकट होता है, एल नीनो प्रकट होता है, एल नीनो प्रशांत महासागर के ऊपर प्रकट होता है। एल नीनो प्रशांत महासागर के ऊपर प्रकट होता है।
हवा के तेज वेग से बने रेतीले टीलों को क्या कहते हैं? ठीक है, उसको बोलते हैं मरुटिब्बा। क्या बोलते हैं? ड्यून बोलते हैं, ड्यून। चलिए आगे है, वातावरण की वह परत जो रेडियो तरंगों को परिवर्तित करती है कौन सी है? ठीक है, तो उसको बोलते हैं आयन मंडल। क्या बोल, आयन मंडल उसको बोलते हैं। ओजोन परत का अवक्षय मुख्यतः किस कारण से होता है? वो होता है क्लोरोफ्लोरोकार्बन से। उच्चतर तुंगता पर वायुमंडलीय ताप के बढ़ने को क्या कहा जाता है? उसको बोलते हैं व्युत्क्रमण। ठीक है, व्युत्क्रमण। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे है 101 नंबर का क्वेश्चन कि किसके ऊपर ताप तीव्रतापूर्वक बढ़ता है? ठीक है, तो बहिर्मंडल में। कहा? बहिर्मंडल में। उच्च चक्रवात को क्या नाम दिया, आ, उस चक्रवात को क्या नाम दिया गया था जिसके कारण बांग्लादेश उजड़ गया? बांग्लादेश का हो गया उजड़ गया, उसको सीडर या सिद्र बोलते हैं। क्या? सीडर या सिद्र बोलते हैं। आगे है इसके बाद कि हमारा वायुमंडल कितनी परतों में बटा हुआ है? तो हमारा वायुमंडल कितनी परतों में? तो दो परतों में बटा हुआ है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे है इसके बाद कि आ, सही उत्तर चुनिए जो कि वायुमंडल की परतों को, सॉरी हमारा जो वायुमंडल है दोस्तों कितने भागों में है? ठीक है, तो क्षोभ मंडल, संताप मंडल, मध्य मंडल, आयन मंडल और बाह्य मंडल, पांच परत में। ठीक है, यानी कि ऑप्शन नंबर जो हो जाएगा वो हो जाएगा फोर। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे है कि आ, इसी के क्रम को चुनना है। ठीक है, सही क्रमबद्धता से इसको चुनना है कि कौन सा ऑप्शन जो है वो सही हो जाएगा। ठीक है, इसको सही क्रम में चुनना है। तो देखिए शुरू में हो जाएगा क्षोभ मंडल, फिर हो जाएगा क्षोभ मंडल को परिवर्तन मंडल बोलेंगे, फिर हो जाएगा संताप मंडल, फिर हो जाएगा मध्य मंडल, फिर हो जाएगा आयन मंडल, फिर हो जाएगा बाह्य मंडल। ठीक है, यानी कि ऑप्शन नंबर फोर सही हो जाएगा। चलिए, पृथ्वी के वायुमंडल में अधिकांशतः ओजोन कहाँ पाया जाता है? अधिकांशतः ओजोन जो होता है वो कहाँ पाया जाता है? संताप मंडल में। कहाँ? संताप मंडल में। सूची एक को सूची दो से मिलाना है यहाँ पास। ठीक है, तो चलिए इसको मिलाते हैं। देखिए सूची एक को सूची यदि दो में मिलाएंगे तो क्या हो जाएगा? चिनूक क्या है ये?
अमेरिका का हवा को हम लोग चिनूक बोलते हैं, गर्म हवा को, ठीक है। चलिए इसके बाद अमेरिका वाला हो गया चिनूक में, ठीक है। और इसके बाद फोएन किसको बोलते हैं? तो आल्पस की हवा को, ठीक है। और यहाँ पास आगे है कि सिराको, ठीक है, तो सिराको हम लोग बोलते हैं मिस्र वाला को, और लू बोलते हैं भारत वाला को, ठीक है। चलिए आगे है इसके बाद अगला प्रश्न देखिए कि वातावरण का वह स्तर जो इलेक्ट्रॉन्स और धनायंस के कुछ अंशों के मिश्रण से बना है क्या कहलाता है? ठीक है, तो उसको बोलते हैं हम लोग आयनोस्फीयर। क्या बोलते हैं? आयनोस्फीयर बोलते हैं, आयन मंडल। पृथ्वी के वायुमंडल की किस परत में ओजोन की परत होती है? किस परत में ओजोन की परत होती है? समताप मंडल में होती है। आगे है कि भू मध्यवर्ती क्षेत्रों में गहन वाष्पन के कारण होने वाली वर्षा को क्या कहते हैं? उसको बोलते हैं संवहनी वर्षा। संवहनी वर्षा। वह परत जहां ऊंचाई बढ़ने के साथ साथ तापमान में बिल्कुल कमी नहीं होती है उसको क्या बोलते हैं? तो उसको बोलते हैं हम लोग संताप मंडल, क्योंकि तापमान वहाँ का समान रहता है। निम्नलिखित में से कौन सी सबसे निचली वायुमंडलीय परत है? सबसे निचली वायुमंडलीय परत कौन सी है? क्षोभ मंडल है। आगे है कि पवन की गति निम्नलिखित में से किसके द्वारा नियंत्रित होती है? पवन की गति किसके द्वारा नियंत्रित होती है? ठीक है, तो दाब प्रवणता से नियंत्रित होती है। आगे है कि जेट धाराएं भारत में लगभग उत्तरी अक्षांश पर स्थित है, इसलिए इन्हें उपकटिबंधीय पश्चिमी जेट धारा कहा जाता है, क्योंकि ये 27 से 30 डिग्री उत्तरी अक्षांश पर स्थित है। आगे है इसके बाद कि निम्नलिखित में से किस स्थानीय पवन को डॉक्टर वायु बोलते हैं? ठीक है, तो बोलते हैं हरमटन को। किसको? हरमटन को। निम्नलिखित में से वायुमंडल की कौन सी परत रेडियो संचार को संभव बनाती है? आयन मंडल। कौन सी परत? आयन मंडल। आगे है कि पश्चिम से पूर्व की ओर हिमालय का विस्तार कहाँ से कहाँ तक है? हिमालय का विस्तार कहाँ से कहाँ तक है? तो सिंधु घाटी से लेकर के, ठीक है, वे जो है दिहांग घाटी तक है। या दूसरा ऑप्शन है केटू से लेकर के चोमलहारी तक है। आगे है नंगा पर्वत से लेकर के नामचा बरवा तक है। और उसके आगे है कि राकापोसी से लेकर के लोहित नदी तक है। ठीक है, तो यहाँ से आपको बताना है कि नागा पर्वत से लेकर के नामचा बरवा तक। ठीक है, तो ये जो हो जाएगा ये हो जाएगा नागा पर्वत से लेकर के नामचा बरवा तक। ठीक है, यदि घाटी में हम लोग देखेंगे तो सिंधु घाटी से लेकर के दिहांग घाटी तक हो जाएगा असम वाला। यहाँ पास ऑप्शन नंबर ए ही करेक्ट होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे है कि लेटेराइट मिट्टी उच्च उस क्षेत्र में पाई जाती है जिसमें, लेटेराइट मिट्टी उस क्षेत्र में पाई जाती है जिसमें क्या होता है, उच्च तापमान होता है और भारी वर्षा होता है। ठीक है, ऑप्शन नंबर टू। सेल का कायांतरित निम्न में से किस सेल में होता है? ठीक है, तो सेल से वह स्लेट बन जाता है, सेल से वह स्लेट बन जाता है। डोलोमाइट है। ठीक है, डोलोमाइट क्या है? तो अवसादी शैल है। क्या है? अवसादी शैल। निम्नलिखित में से कौन सा आग्नेय शैल है? निम्नलिखित में से कौन सा आग्नेय शैल है? वह है ग्रेनाइट। क्या है? ग्रेनाइट। पठार की स्थलाकृति आदर्श है। पठार की पठार की स्थलाकृति आदर्श है। तो ये जो आदर्श है ये है जल विद्युत के उत्पादन के लिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे है इसके बाद कि निम्नलिखित में से कौन सा एक अवसादी शैल का उदाहरण है? अवसादी शैल का उदाहरण है लोयस। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद है कि मोहोरोविकिक मोह अशांत या अलग करता है। ठीक है, ये जो है वो अलग करता है परपट्टी और मेटल को, मोह अलग करता है परपट्टी और मेटल को। निम्नलिखित में से कौन सा एक मृदा अपरदन का कारण नहीं है? वह है अपवाहन। मृदा अपरदन का कारण नहीं है, वो कौन है? अपवाहन है। मरुस्थलीकरण को रोका जा सकता है। कैसे रोकेंगे? अवनालिकाओं का प्लग करके, कि अतिचारण रोक करके, या समुच्च रेखीय जुताई करके, कि रक्षक मेखला बना करके। तो कम चारण करके हम लोग मरुस्थलीकरण को रोक सकते हैं। निम्नलिखित नदियों में से कौन सी विभ्रंश घाटियों में स्थित है? ठीक है, तो ताप्ती नदी स्थित है विभ्रंश घाटियों में। निम्नोक्त पद्धतियों में से किस एक का मृदा की उर्वरता फिर से स्थापित करने के लिए प्रयोग करते हैं? ठीक है, तो ये है परती छोड़ देते हैं उसको, कुछ दिन तक परती छोड़ देंगे तो इसमें उर्वरता क्षमता फिर से आ जाएगा।
अपनति तथा अभिनति साधारणतः कहाँ पाए जाते हैं? ये पाए जाते हैं भ्रंशित क्षेत्रों में। कहाँ पाए जाते हैं? भ्रंशित क्षेत्रों में पाए जाते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा कायांतरित शैल है? जो है निम्नलिखित में से कौन सा कायांतरित शैल है? नीस और शिष्ट जो है कायांतरित शैल है। निष्ठ और शिष्ट जो है वो कायांतरित शैल है। पर्वतों के उन प्राकृतिक अंतरालों को क्या कहा जाता है जो मार्ग बन जाते हैं? ठीक है, तो उनको हम लोग दर्रा बोलते हैं। क्या बोलते हैं? दर्रा बोलते हैं। पर्वत में जो गैप रहता है जहाँ से मार्ग बन जाता है उसको दर्रा बोलते हैं। ह्यूमस किसका एक प्रकार है? ह्यूमस किसका एक प्रकार है? तो जो मृदा में क्षयमान जैव रहते हैं, ठीक है, मृदा में जो आ, मिल जाते हैं उसको ह्यूमस बोलते हैं। आगे है कि ऊपरी मृदा की अधिकतर मात्रा बनाई गई है। तो ऊपरी मृदा का अधिकतर मात्रा अवसादी शैल से ही बनता है, ठीक है, अवसाद के रूप में जमकर ही बनता है अवसादी शैल से। भूकंप का संबंध सामान्यतः किससे होता है? तो भूकंप का जो संबंध होता है वो फॉल्ट से होता है। मृदा के कटाव को रोकने के लिए बड़े पैमाने पर वृक्ष लगाने को क्या कहते हैं? बड़े पैमाने पर वृक्ष लगाएंगे उसको वनीकरण बोलेंगे या, ठीक है, जंगल लगाना वनीकरण बोलेंगे उसको। चलिए आगे है कि बलुई पत्थर किसमें रूपांतरित हो जाता है? तो बलुई पत्थर जो होता है वो क्वार्ट्ज में रूपांतरित हो जाता है। किसमें? क्वार्ट्ज में रूपांतरित हो जाता है। किसी चट्टान को स्व स्थान पर तोड़ देना कहलाता है, उसको अपक्षयन बोला जाता है। ठीक है, क्या बोलते हैं? अपक्षयन उसको बोलते हैं। ज्वालामुखी के कप आकार के मुख को क्या कहते हैं? ठीक है, उसको बोलते हैं क्रेटर। क्या बोलते हैं? क्रेटर। चलिए आगे है, किस हिमालयी चोटी को सागर माथा भी कहते हैं? ठीक है, सागर माथा, माउंट एवरेस्ट को सागर माथा बोला जाता है नेपाल में। नेपाल में क्या बोला जाता है? सागर माथा माउंट एवरेस्ट को। ऑब्सीडियन, एंडेसाइट, गैब्रो और पेरिडाइट क्या है? ये कायांतरित चट्टान है। क्या है? कायांतरित चट्टान है। द्रव चलित क्रिया किस कारण से होने वाला एक प्रकार का अपरदन है? तो प्रवाही जल से, यानी द्रव चलित जो जल द्रव से चल सके तो प्रवाही जल से। आगे है, निम्नलिखित में से कौन सा जैव शैल है? ठीक है, कौन सा जो है वो जैव शैल है? तो कौन सा है? वह है कोयला। कोयला क्या है? जैव शैल है।
आगे है कि निम्नलिखित मृदा में से सर्वाधिक अनुर्वर कौन सी है? सर्वाधिक अनुर्वर कौन सी है? लेटेराइट मृदा। कौन सी है? लेटेराइट मृदा। आगे है कि निम्नलिखित में से किस कारण से मरुस्थल में वन वनस्पति की कमी होती है? वहाँ वर्षा की कमी रहता है तो वनस्पति का कमी रहेगा। आगे देखिए, किसी मरु क्षेत्र में मृदा अपरदन को रोका जा सकता है। कैसे रोकेंगे? मरुस्थलीय जगह है तो पेड़ पौधे लगा देंगे, यानी कि पेड़ लगाकर। ठीक है, तीसरा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आगे है कि टेरा रोसा एक लैटिन शब्द है जिसका अर्थ बताना है। टेरा रोसा का अर्थ बताना है तो लाल भूभाग को टेरा रोसा बोलते हैं। किसको बोलते हैं? लाल भूभाग, जो भूभाग रहता है, जमीन का टुकड़ा रहता है, उसको टेरा रोसा बोलते हैं। ठीक है, चलिए आगे है कि नापे किस आ, किसका एक प्रकार है? तो नापे जो है ये वलित संरचना का एक प्रकार है। नया नया जो संरचना बनता है उसको नापे का एक प्रकार बोला जाता है। प्रचुर कैल्शियम वाले मृदा को क्या कहा जाता है? तो प्रचुर कैल्शियम वाले मृदा को पेडोकल बोला जाता है। क्या? पेडोकल मृदा। नदियों द्वारा मिट्टी का जमाव कहलाता है। नदियों द्वारा मिट्टी का जमाव जलोढ़ मिट्टी कहलाता है। क्या? जलोढ़ मिट्टी कहलाता है। जलोढ़ में भी दो पार्ट होते हैं, बांगर और खादर। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। पृथ्वी की सबसे लंबी पर्वतमाला कौन सी है? वो है एंडीज पर्वतमाला। एंडीज पर्वतमाला। नदी मार्ग का सोपानी प्रोफाइल क्या है? ठीक है, तो नदी मार्ग का जो सोपानी प्रोफाइल है वो है स्रोत से मुहाने तक निर्बाध वक्र। स्रोत से लेकर के जहाँ से वो निकला है और मुहाने तक का उसका निर्बाध वक्र जो बनता है इसको सोपानी प्रोफाइल बोलते हैं। ग्रेनाइट या क्वार्ट्जाइट क्षेत्र खड़ा रूप प्रदर्शित करते हैं क्योंकि, ठीक है, यांत्रिक रूप से तेजी से अवक्षीण होती है। दूसरा, यह चट्टानें हर प्रकार के अपरदन के प्रति प्रतिरोधी होती है। तीसरा, इस चट्टानों का विकास आसानी से नहीं हुआ है। चौथा, आसानी से गिरता नहीं है। तो ग्रेनाइट और क्वार्ट्जाइट क्षेत्र खड़ा रहता है क्योंकि वो आसानी से गिरता नहीं है।
विसर्पण किससे द्वारा, किसके द्वारा निर्मित विशिष्टताएं हैं? ठीक है, तो नदियों से निर्मित है। जिन झीलों के जल में ह्यूमिक अम्ल, ठीक है, धरणीय अम्ल का भारी मात्रा में संकेंद्रण होता है, उन्हें क्या कहते हैं? उन्हें बोलते हैं दुष्पोषण झील। क्या बोलते हैं? दुष्पोषण झील बोलते हैं। मृदा जल के माध्यम से शीर्ष मृदा से अमृदा में खनिजों के रूपांतरण की क्रिया को क्या कहते हैं? उसको प्रक्षालन बोलते हैं। क्या? प्रक्षालन बोलते हैं। सिंक होल खाली स्थान की एक अद्भुत घटना है, तो ये कार्ट्स की एक अद्भुत घटना है। काली मिट्टी और किस नाम से जानी जाती है? रेगुर मिट्टी काली मिट्टी को बोलते हैं और नाम में। आगे है कि ज्वालामुखी पर्वतमाला सामान्यतः कहाँ पाई जाती है? तो ज्वालामुखी पर्वतमाला प्रशांत महासागर में पाया जाता है। मृदा के लवणीकरण किस कारण होता है? तो अधिक सिंचाई कर देंगे तो उसका लवणीकरण हो जाएगा। आगे है इसके बाद कि लवणीकरण के बारे में पूछा है, अधिक सिंचाई, ठीक है। आगे देखिए, आगे है कि जल निकास प्रतिमान जिसमें सहायक नदियां लंबवत मिले वह क्या कहलाता है? तो लंबवत मिलेगा तो उसको बोलेंगे जाली। क्या बोलेंगे? जाली। बाढ़ के दौरान नदी चैनल के किनारे के साथ बने चौड़े एक नीचे किनारबंदी को क्या कहते हैं? उसको बोलते हैं तटबंध। क्या बोलते हैं? तटबंध बोलते हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे यहाँ पर सूची एक को सूची दो में मिलान करना है, ठीक है। और एक साइड पर्वत दिया हुआ है और एक साइड महाद्वीप जो है वो दिया हुआ है, ठीक है। तो चलिए इसको देखते हैं फटाफट से। देखिए के टू, ठीक है, तो के टू कहाँ हो जाएगा? ये हो जाएगा एशिया का पर्वतमाला, ठीक है। के टू कहाँ हो जाएगा? तो के टू हो जाएगा एशिया का पर्वतमाला। और देखिए, और है एटना और किलीमंजारो, ठीक है। और क्या क्या है? एटना है और किलीमंजारो है। तो ये हो जाएगा एटना। एटना जो हो जाएगा वो हो जाएगा यूरोप का। कहाँ का हो जाएगा? एटना यूरोप का हो जाएगा। और किलीमंजारो हो जाएगा अफ्रीका का।
एशिया का हो जाएगा केटू पर्वत, एटना हो जाएगा यूरोप का और किलिमंजारो हो जाएगा अफ्रीका का। चलिए आप देख लीजिएगा कौन सा ऑप्शन है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे है चापाकार झील की रचना तब होती है जब नदी कैसी बहती है, ठीक है, या कैसी होती है, ठीक है। तो बहुत कम ढलान पर जब नदी बहेगा तब चापाकार झील की रचना होती है। अल्यूमिनियम तथा आयरन ऑक्साइड के अत्यधिक मात्रा वाली मृदा को क्या कहते हैं? ठीक है, तो उसको पेडल फर मृदा बोलते हैं। क्या? पेडलर मृदा या पेडल फर मृदा बोलते हैं। जब नदी मैदानी क्षेत्र में प्रवेश करती है तो वह मोड़दार मार्ग पर बहने लगती है, जिन्हें कहा जाता है, उन्हें विसर्प कहा जाता है। क्या कहा जाता है? उन्हें विसर्प कहा जाता है। एक सौ पैंसठ नंबर का सवाल है कि खाली स्थान मृदा की ह्यूमस निर्माण की दर को प्रभावित करते हैं। वनस्पति जात और प्राणी जात ही उसको क्या करेंगे? प्रभावित करेंगे। ठीक है, चलिए आगे है, मृदा संरक्षण की उस विधि को क्या कहते हैं जिसमें जल के प्रवाह को कम करने के लिए चट्टानों का ढेर लगाया जाता है जो नालियों की रक्षा करते हैं और मृदा क्षति को रोकते हैं। ठीक है, तो इनको बोलते हैं चट्टान बांध। क्या बोलते हैं? चट्टान बना करके, बांध बना करके रोक देंगे पानी को, चट्टान बांध बोलेंगे। एक स्थल डमरू मध्य क्या है? ठीक है, तो स्थल डमरू मध्य का मतलब होता है दो जल निकाय रहेगा, ठीक है, और वह एक संकरी भूमि के पट्टी से जुड़ा हुआ रहेगा, यानी कि दो जल निकायों को अलग करने वाला भूमि की एक संकरी पट्टी, इधर भी जल रहेगा, इधर भी जल रहेगा। यदि इसको एक भूमि की पतली पट्टी जोड़ेगा, इसको बोलेंगे स्थल, स्थलबद्ध। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे है युवा व्यवस्था में नदी अपरदन का एक विशिष्ट लक्षण निम्नलिखित में से कौन सा है? तो गौर्ज है। क्या है? गौर्ज है। निम्नलिखित में से कौन सा अनुपांतरित चट्टान का उदाहरण नहीं है? ठीक है, तो ग्रेनाइट जो है ये रूपांतरण चट्टान का उदाहरण नहीं है। क्या? ग्रेनाइट नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं। सवाना की वृद्धि के लिए निम्नलिखित में से कौन सी दशा आदर्श मानी जाती है? मृदा तथा आर्द्र जलवायु की शुष्क ग्रीष्म तथा वर्षा शीतकालीन जलवायु की लंबी शुष्क ऋतु वाला उष्णार्द्र जलवायु, चौथा की तप्त ग्रीष्म तथा ठंडी शीतकालीन जलवायु।
ठीक है, तो कौन सा आदर्श मानी जाती है? वो लंबी शुष्क ऋतु वाला उष्णार्द्र जलवायु मानी जाती है। व्यापारिक पवनों का कारण है, ठीक है, सम्मोहन जो है व्यापारिक पवनों का कारण है। ध्रुवीय क्षेत्रों में चलने वाली अति प्रबल एवं बर्फीली पवनों को कहा जाता है, क्या कहा जाता है? बर्फानी तूफान। क्या? बर्फानी तूफान बोला जाता है। थल समीर और समुद्र समीर बनने का कारण है संवहन। क्या? संवहन। संवहनी वर्षा कहाँ होती है? विषुवतीय क्षेत्र में संवहनी वर्षा होती है। संवहनी वर्षा कहाँ होती है? विषुवतीय क्षेत्र में संवहनी वर्षा होती है। भूमध्यसागरीय प्रकार की जलवायु की विशिष्टता है, ठीक है, क्या विशेषता है कि शुष्क ग्रीष्मकाल और आर्द्र शीतकाल। शुष्क ग्रीष्मकाल और आर्द्र शीतकाल भूमध्य सागरीय प्रकार की जलवायु की विशेषता है। उष्णकटिबंधीय घास स्थल को क्या कहते हैं? उसको सवाना बोलते हैं। क्या बोलते हैं? सवाना। निम्नलिखित में से कौन सा भूमंडलीय पवन का उदाहरण नहीं है? तो चिनूक जो है यह भूमंडलीय पवन का उदाहरण नहीं है। आगे है कि पद अधिकेंद्र का संबंध है, तो भूकंपों से इसका संबंध है। तट पर अधिक बल के साथ पहुंचने वाली भूकंपी सागरीय तरंगों को क्या कहते हैं? ठीक है, तो इसे जो है बोला जाता है सुनामी। क्या बोला जाता है? सुनामी। निम्नलिखित में से सबसे ऊंचा मेघ कौन सा है? पक्ष्माभ मेघ। पक्ष्माभ मेघ जो है वो सबसे ऊंचा है। चक्रवात निम्नलिखित में से किस कारण से आता है? किस कारण से आता है? निम्न दाब के कारण से चक्रवात आता है। टोर्नेडो निम्नलिखित में से क्या है? टोर्नेडो निम्नलिखित में से क्या है? तो केंद्र का अत्यधिक निम्न दाब है। केंद्र का अत्यधिक निम्न दाब है टोर्नेडो। किस प्रदेश में सारा साल वर्षा होती रहती है? तो उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में। सुनामी का मुख्य कारण क्या है? सुनामी का मुख्य कारण क्या है? समुद्री सतह पर भूकंप आना सुनामी का मेन कारण है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आकस्मिक बाढ़ का संबंध किससे है? तो चक्रवाती तूफान के चलते आकस्मिक बाढ़ भी आ सकता है।
वर्षा पर निर्भर भूमि को क्या कहते हैं? सिंचित। क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं वर्षा सिंचित। जो वर्षा पर डिपेंड रहेगा वो वर्षा सिंचित रहेगा, ठीक है, सॉरी सिंचित नहीं, वर्षा सिंचित। आगे है कि पौधों की विशिष्ट रूप में विकास को प्रभावित करने वाली स्थिति को नाम बताना है। जलवायु स्थित मौसम के चलते पौधा क्या हो जाएगा? प्रभावित हो सकता है। एक मानचित्र में समान दाब वाली रेखाएं कहलाती है, उसको बोलते हैं आइसोबार्स। क्या बोलते हैं? आइसोबार्स। बादल फटने से अभिप्राय है, ठीक है, बादल फटने से अभिप्राय है भयंकर तूफान के साथ असाधारण रूप से भारी वर्षा हो सकता है, इसका अभिप्राय है। Option number 2। अत्यधिक वर्षा के कारण भूमध्यसागरीय क्षेत्र पहचाना जाता है। शीतकाल में अत्यधिक वर्षा होगा फिर भी पहचान लेंगे। हमारे ग्रह के विश्व जलवायु परिवर्तन के 5 महत्वपूर्ण सूचक क्या है? ठीक है, वह है आर्कटिक समुद्री बर्फ, कार्बन डाइऑक्साइड, विश्व तापन, समुद्र तल और जमीनी बर्फ, यानी कि ऑप्शन नंबर 3 ये सही हो जाएगा। बारिश और हिमपात के एक साथ होने की अवस्था को क्या कहते हैं? इसको बोलते हैं बर्फीली बारिश। क्या बोलते हैं? बर्फीली बारिश बोलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा तथ्य भूम-, भूमंडलीय ऊष्मीकरण से जुड़ा माना जाता है? अल नीनो। क्या माना जाता है? अल नीनो। सागर तल से जो धीरे धीरे कम होता है और किसी महाद्वीप को घेरता है क्या कहलाता है? उसको बोलते हैं महाद्वीपीय शेल्फ। क्या बोलते हैं? महाद्वीपीय शेल्फ बोलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा महासागर अंग्रेजी अक्षर एस के आकार का है? तो अटलांटिक महासागर अंग्रेजी के एस का आकार का है। कौन सा है? अटलांटिक महासागर अंग्रेजी के एस के आकार का है। आगे है कि वह स्थान कौन सा है जहां खारे जल और स्वच्छ जल का सतत मिश्रण होता है? वो है एस्चुरियन। एस्चुरी को बोलते हैं खारे जल और स्वच्छ जल का मिश्रण। पृथ्वी पर सबसे गहरा पृष्ठ गर्त है, ठीक है, सबसे गहरा जो पृष्ठ गर्त है वो है कौन सा है पृष्ठ गर्त? मारियाना खाई, मारियाना ट्रेंच जिसको बोलते हैं। दो समुद्री समुद्रों को जोड़ने वाले पानी के संकीर्ण विस्तार को कहते हैं, ठीक है, उसको बोलते हैं जल डमरू मध्य। दो समुद्र को जोड़ेगा उसको बोलेंगे जल डमरू मध्य। एक ठो इधर समुद्र है, एक ठो इधर समुद्र है, बीच में नहर हो गया, ठीक है, या नदी हो गया, उससे जुड़ा हुआ है, इसको बोलेंगे जल डमरू मध्य। विशालतम महासागर है, विशालतम महासागर है कौन सा है? तो प्रशांत महासागर सबसे विशालतम है, जो दिया हुआ है नीचे। ग्रेट बैरियर रीफ निम्नलिखित में से किसमें स्थित है? कोरल समुद्र में ग्रेट बैरियर रीफ जो है वो स्थित है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे है कि निम्न में से कौन सी नदी ज्वारंद मुख बनाती है? ठीक है, तो ताप्ती नदी वो बनाती है। संसार के स्वच्छ जल का कितना प्रतिशत हिमानी बर्फ के रूप में भंडारित है? सत्तर परसेंट हिम बन गया है, ठीक है, हिम के रूप में भंडारित है स्वच्छ जल का। आगे है कि सुनामी तरंगे किससे उत्पन्न होती है? तो समुद्र के नीचे भूकंप जब आती है तो सुनामी तरंगे उत्पन्न हो जाती है। सागर तट की ओर जाने वाली तरंग को क्या कहते हैं? तो उसको बोलते हैं सुनामी। ठीक है, क्या बोलते हैं? सुनामी। स्ट्रेट से क्या अभिप्राय है? जल डमरू मध्य से क्या अभिप्राय है? तो दो महासागरों को जब एक संकरी पट्टी में जब जल जोड़ता है, चाहे वो नहर हो सकता है चाहे नदी हो सकता है, तब उसको बोलते हैं जल डमरू मध्य। ठीक है, तो दो महासागरों को विभाजित करने वाली भूमि की संकरी पट्टी या दो भूखंडों को विभाजित करने वाली जल की पट्टी या समुद्र से मिलते समय किसी नदी का मुहाना या दो विशाल भूखंडों को जोड़ने वाली भूमि की संकरी पट्टी। तो दो महासागरों को विभाजित करने वाली भूमि के संकरी पट्टी को बोलते हैं जल डमरू मध्य। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद कि किसी विशाल झरने की तली में पानी का तापक्रम उसके सबसे ऊपरी भाग की तुलना में अधिक होती है, क्योंकि सबसे ऊपरी भाग की तुलना में सबसे अधिक होता है क्योंकि गिरते हुए पानी का गतिज ऊर्जा ऊष्मा में परिवर्तित हो जाता है, इसीलिए। ठीक है, इसीलिए ऐसा होता है।
निम्नलिखित में से किस क्षेत्र से भूमध्य रेखा गुजरती है? किस क्षेत्र से भूमध्य रेखा गुजरती है? अफ्रीका से तो तीन ही रेखा गुजरती है, तो अफ्रीका हो जाएगा। एशिया और अमेरिका के तटों को छूने वाला महासागर है। एशिया और अमेरिका के तटों को छूने वाला महासागर है। कौन है? प्रशांत महासागर। कौन है? प्रशांत महासागर है। मेरियाना खाई कहाँ है? आपको बताना है कि मेरियाना खाई जो है वो कहाँ है, तो प्रशांत महासागर में है मेरियाना खाई। समुद्र में बहिर्विष्ट भूमि कहलाती है, उसको प्रायद्वीप बोलते हैं। क्या बोलते हैं? प्रायद्वीप बोलते हैं। चलिए आगे है इसके बाद कि विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा कौन सा है? तो विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा सुंदरवन डेल्टा। लाल सागर और भूमध्य सागर को जोड़ने वाला जल डमरू मध्य बताना है। ठीक है, लाल सागर और भूमध्य सागर को जोड़ने वाला जल डमरू मध्य बताना है कि कौन सा है। उसको बोलते हैं स्वेज नदी, उसको जोड़ता है, इसलिए इसको बोलते हैं स्वेज जल डमरू मध्य। लाल सागर और भूमध्य सागर को जोड़ता है स्वेद जल डमरू मध्य। प्राकृतिक आपदा जिसमें गहरी झील के जल से कार्बन डाइऑक्साइड सहसा फूटती है कहलाती है, उसको बोलते हैं लिमिनिक। क्या बोलते हैं? लिमिनिक। सरगासो समुद्र किस महासागर में स्थित है? सरगासो समुद्र किस महासागर में स्थित है? अटलांटिक महासागर में स्थित है। अटलांटिक महासागर में सरगासो समुद्र स्थित है। विश्व में सबसे बड़ी मूंगा चट्टान किस तट के निकट पाई जाती है? ऑस्ट्रेलिया के निकट तटवर्ती इलाकों में पाई जाती है। दो बड़े भू समूहों को जोड़ने वाली संकीर्ण भूपर्पटी को कहते हैं। यहाँ पास भूमि को जोड़ रहे हैं, ठीक है, इसीलिए उसको बोलेंगे स्थल डमरू मध्य या उसको भूसंधि बोलेंगे। जैसे कि इधर भूमि है, इधर भूमि है और एक भूमि का टुकड़ा यहाँ इसको जोड़ दे रहा है, इसको बोलेंगे स्थल डमरू मध्य। आगे है, निम्न में से कौन सी उष्ण महासागरीय धारा है? तो गल्फ धारा है उष्ण महासागरीय धारा। नॉर्वे के तट एक उदाहरण है। नॉर्वे के तट एक उदाहरण है फियोर्ड तट का। किसका? फियोर्ड तट का उदाहरण है। निम्नलिखित में से विषम इकाई को पहचानना है। लाल सागर, काला सागर, कैस्पियन सागर, मृत सागर।
ठीक है, एक अलग सागर को चुनना है, क्या हो जाएगा? लाल सागर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे है इसके बाद कि विश्व का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? विश्व का सबसे बड़ा द्वीप है ग्रीनलैंड। कौन है? ग्रीनलैंड विश्व का सबसे बड़ा द्वीप है। डेनमार्क इसको पर कब्जा किया है। ठीक है, छोटा सा देश। एसेमाइट क्या है? एसेमाइट क्या है? तो एक झरना है एसेमाइट। निम्न रेगिस्तानों को उनके जो मिलान करना है इसको सही ढंग से, है ना। तो चलिए हम लोग इसको भी मिलान करते हैं। ठीक है, देखिए जो कालाहारी है वो कहाँ का? ये है अफ्रीका का कालाहारी। अटाकामा कहाँ का है? अटाकामा यह है दक्षिणी अमेरिका का अटाकामा। ठीक है, थार एशिया का क्या है? थार है। और ग्रेट विक्टोरिया कहाँ का है? ऑस्ट्रेलिया का है। फिर से देखिए, कालाहारी अफ्रीका का है, अटाकामा दक्षिण अमेरिका का है, थार एशिया का है और ग्रेट विक्टोरिया ऑस्ट्रेलिया का है। ठीक है, तो आप इसको सुमेल कर लीजिएगा। आगे है, नीचे दी गई दो सूची को जोड़े बनाना है। इसको क्या करना है? जोड़ा बनाना है। ठीक है, यहाँ भी मिलान करने वाला आ गया। ठीक है, तो चलिए इसको भी मिलान करते हैं। देखिए इसको भी यहाँ पास मिलान करने के लिए दो समूह यहाँ पास दिए गए हैं। ठीक है, तो यहाँ पास क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा लंदन। ठीक है, तो लंदन जो है वो क्या है? ट्राफलगर स्क्वायर। लंदन में क्या है? ट्राफलगर ये वाला है। वेटिकन सिटी, वेटिकन सिटी, ठीक है, ये कहाँ है? सेंट पीटर्स स्क्वायर में है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे है मॉस्को। मॉस्को कहाँ है? रेड स्क्वायर बनाता है मॉस्को। और न्यूयॉर्क सूची क्या है? तो न्यूयॉर्क सूची है टाइमस स्क्वायर। ठीक है, फिर से देखिए, लंदन जो है वो है ट्राफलगर स्क्वायर। ठीक है, और मॉस्को जो है वो है रेड स्क्वायर। वेटिकन सिटी में है सेंट पीटर्सबर्ग स्क्वायर और न्यूयॉर्क सूची में है टाइम्स स्क्वायर। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे है निम्न देशों और उनकी राजधानियों में कौन सा युग्म गलत है? एक गलत दिया हुआ है, उसको ही छांटना है। ठीक है, Austria Vienna, Finland Helsinki, Denmark Copenhagen, ये सही है, लेकिन जो स्विट्जरलैंड है इसका जेनेवा गलत है।
चलिए आगे है, ग्रैंड कैनियन किस नदी में है? ठीक है, तो ये जो है ये कोलोराडो नदी में है ग्रैंड कैनियन। लघु ज्वार भाटा होते हैं, लघु ज्वार भाटा होते हैं, दुर्बल होते हैं, लघु है ये दुर्बल है। वह कौन सी सबसे बड़ी धारा है जिसे उसके काले पानी के कारण काली धारा भी कहा जाता है? तो कुरोशियो धारा को काली पानी के कारण काली धारा बोलते हैं। पाक जल डमरू मध्य किसके किसके बीच स्थित है? तो भारत और श्रीलंका के बीच पाक जल डमरू मध्य स्थित है। ऐसे आधे घिरे हुए तटीय जल समूह का जिसका खुले समुद्र से निर्बाध जल प्रवाह हो, क्या कहते हैं उसको? उसको बोलते हैं नदी मुख। क्या बोलते हैं? नदी मुख। स्थलजात निक्षेप कहाँ पाए जाते हैं? स्थलजात निक्षेप कहाँ पाए जाते हैं? महाद्वीपीय शेल्फ और ढाल, ये वाला पार्ट में पाए जाते हैं। ग्रेट बैरियर रीफ कहाँ स्थित है? ग्रेट बैरियर रीफ प्रशांत महासागर में स्थित है, पीछे हम लोग देख लिए थे। तटों से हल्की समुद्र अभिमुखी ढलान को क्या कहते हैं? उसको बोलते हैं महाद्वीपीय कगार। क्या बोलते हैं? महाद्वीपीय कगार। हिंद महासागर की सबसे गहरी खाई जो है वो कौन सी है? उसको बोलते हैं जावा खाई। क्या बोलते हैं? जावा खाई। आगे है कि किस देश का सीमांत गर्त जल क्षेत्र तट से कितने किलोमीटर तक होता है? वो होता है सीमांत गर्त पूछा है, ठीक है, तो जो सीमांत गर्त होता है वो 22 किलोमीटर के आसपास होता है, नोटिकल मील में होता है वो, 12 नोटिकल मील, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे इसके बाद कि समुद्र में अधिकांशतः ज्वार भाटा किस कारण आता है? ठीक है, अधिकांशतः जो आता है वह किस कारण आता है? तो पृथ्वी पर चंद्रमा का गुरुत्वाकर्षण प्रभाव के कारण। महाद्वीपीय बहाव सिद्धांत का प्रस्तावना किसने दिया था? ठीक है, तो अल्फ्रेड वेगेनर ने दिया था महाद्वीपीय बहाव सिद्धांत का प्रस्तावना, अल्फ्रेड वेगेनर। निम्नलिखित में से किस सागर का खारा जो है वो पानी है वो खारापन सबसे अधिक है? किस सागर का खारा पानी सबसे ज़्यादा है खारा? ठीक है, वो है मृत सागर का। मेरियाना गर्त पृथ्वी के पानी में सर्वाधिक गहरा गर्त है, यह निम्नलिखित में से किस महासागर में है? प्रशांत महासागर में है। लवण की सांद्रता अतः स्थलीय जल में कितना परसेंट से कम होती है? ठीक है, वो होती है पाँच परसेंट। निम्नलिखित में से कौन सा गैर परंपरागत ऊर्जा का स्रोत नहीं है पूछा है, नहीं है पूछा है। ठीक है, परमाणु ऊर्जा नहीं है। तंबाकू की खेती के लिए मृदा में कौन सा तत्व अधिक होना चाहिए? ठीक है, मृदा में क्या ज़्यादा होना चाहिए तंबाकू की खेती के लिए? पोटास ज़्यादा होना चाहिए। चलिए आगे है, निम्नलिखित में से कौन सी मृदा कपास की खेती के लिए सबसे उपयुक्त मानी जाती है? तो काली मृदा। ग्रीन अकाउंटिंग का अर्थ है, ग्रीन अकाउंटिंग का अर्थ है कि प्रदूषण और पर्यावरणीय क्षति, पर्यावरणीय प्रदूषण और पर्यावरणीय क्षति ग्रीन अकाउंटिंग का अर्थ है। निम्नलिखित में से कौन सा संसाधन अजैव और नवीकरणीय है? अजैव है और नवीकरणीय है, तो जल जो है अजैव है और नवीकरणीय है। टैगा वन में कौन से वृक्ष होते हैं? टैगा वन में अल्पाइन का वृक्ष, कौन से? अल्पाइन का वृक्ष। तापीय विद्युत को पैदा करने के लिए किस प्रकार का कोयला मुख्य रूप से उपयुक्त है? तो है एंथ्रेसाइट। क्या है? एंथ्रेसाइट है। दक्षिण अमेरिका की अमेजन द्रोणी के भूमध्य रेखीय वनों को क्या कहा जाता है? उसको बोलते हैं सेलवा। क्या बोलते हैं? सेलवा बोलते हैं। कॉफी होती है एक, कॉफी उष्णकटिबंधीय झाड़ी होती है। कॉफी उष्णकटिबंधीय झाड़ी होती है। किसी प्रदेश की विशिष्ट वनस्पति का वितरण मुख्य रूप से किसके द्वारा निर्धारित होता है? किसके द्वारा निर्धारित होता है? तो मिट्टी, पानी और तापमान से। मिट्टी, पानी और तापमान से। निम्नलिखित में से किस कारण से वनों के लिए विशाल क्षेत्र रखने की आवश्यकता है? किस कारण से वनों के लिए विशाल क्षेत्र रखने के लिए आवश्यकता है? कार्बन डाइऑक्साइड के अवशोषण के लिए, वन जीवन के संरक्षण के लिए, अधिक वर्षा के लिए कि भूवैज्ञानिक संतुलन के लिए? किस कारण से लिए? तो देखिए, कार्बन डाइऑक्साइड के अधिक अवशोषण के लिए वन लगाना बहुत जरूरी है। आगे है कि रबड़ के बगीचे यहाँ पाए जाते हैं। ऑप्शन में से कहाँ पाए जाते हैं रबड़ के बगीचे बताना है। तो रबड़ के बगीचे जो होते हैं वो शीतोष्ण वन में पाए जाते हैं। निम्नलिखित को मिलान करना है, निम्नलिखित को मिलान करना है, तो चलिए मिलान करते हैं इसको। ठीक है, देखिए शीशम, शीशम जो है वो क्या है? शीशम पतझड़ी वाला वन में पाया जाता है। झाड़ियाँ, शुष्क वन में झाड़ियाँ पाया जाता है।
भुर्ज ये अल्पाइन वन को बोला जाता है और सुंदरी वन क्या है? तो गरान वन। ठीक है, सुसन पतझड़ी वन में पाया जाता है, झाड़ियाँ शुष्क वन में पाया जाता है, भुर्ज अल्पाइन वन में और सुंदरी वन गिरान गरान वन में। चलिए आगे, इसके बाद मैनग्रोव वनों पर वैश्विक तापमान का क्या प्रभाव होगा? ठीक है, तो वे अधिक प्रचुरता से पैदा होंगे, बिल्कुल सही है। मैंग्रोव के विशाल क्षेत्र जलमग्न हो जाएंगे, ये तो नहीं है उसका जवाब। कार्बन सिंक सिंक्स के रूप में उनकी भूमिका अधिक महत्वपूर्ण हो जाएगी, ठीक है, यानी कि पहला और तीसरा दोनों सही, यानी कि ऑप्शन नंबर चार सही है। ज्वारीय वन को अन्यथा क्या कहते हैं? ज्वारीय वन को अन्यथा मैंग्रोव वन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? मैंग्रोव वन बोलते हैं। वन कटाई की दर किसमें सबसे अधिक होती है? तो शीतोष्ण कटिबंध अंचल में सबसे अधिक होती है। दक्षिण अमेरिका में शीतोष्ण घास स्थलों को क्या कहते हैं? शीतोष्ण घास स्थलों को पैम्पा बोलते हैं। जापान के प्रसिद्ध जहाज निर्माण उद्योग कहाँ स्थित है? ठीक है, तो कहाँ स्थित है? कोबे में। कहाँ? कोबे में। निम्न में से सही ढंग का जोड़ा कौन सा है उसको बताना है कि सही ढंग का जोड़ा जो है वो कौन है। ठीक है, बाकी सब गलत है, एक सही है। तो मलेशिया में प्राकृतिक रबड़ है, ये इसका क्या है? सही ढंग का जोड़ा है।